मूली, पालक और गोभी। इन तीनों को लगाने के बाद भी मुझे तसल्ली नहीं हो रही थी तो मैंने सोचा क्यों ना मटर को भी ऐड किया जाए अपने Terrace Garden पर। तो देखिए पूरा वीडियो कि किस तरह से विंटर्स में मटर के पौधों को लगाना चाहिए, पौधों को नहीं सीड्स को। जय श्री राधे दोस्तों, Terrace Garden पर सब्जियों का कुछ इस तरह से रिजल्ट पाने के बाद मेरा दिल कर रहा है कि मैं और भी ज्यादा vegetables को grow करूं अपने Terrace Garden पर। तो शुरुआत तो मैंने मूली के बीजों के साथ और पालक के बीजों के साथ की थी। अभी इसे लगाए हुए टोटली चार दिन ही हुए हैं और देखिए बीज जर्मिनेट होना शुरू हो चुके हैं। तो इससे मुझे काफी ज्यादा खुशी हो रही है और मेरा हौसला भी काफी ज्यादा बढ़ रहा है कि मैं भी अपने Terrace Garden पर हेल्दी और अच्छे तरीके से vegetables को grow कर सकती हूँ। तो इसी सोच के साथ आज मैंने अपने Terrace Garden पर गोभी की नर्सरी भी लगा दी। मतलब हम ना उसके पहले नर्सरी तैयार करते, बीजों से सीडलिंग्स तैयार करते, उसके बाद उन्हें कुछ इस तरह के बड़े पॉट में हम शिफ्ट करते हैं। तो मैं कल दो सब्जियों के बीज लेकर आई थी, एक तो फूल गोभी जो कि मैंने लगा दिया है और दूसरा है ये मटर। मटर भी मुझे काफी ज्यादा पसंद है, तो इसीलिए मैंने सोचा कि चलो इसे ही grow अप करते हैं। और मटर भी winter में काफी अच्छे तरीके से grow अप होता है, तो फिर आज मैं इसे ही लगाने वाली हूँ। अब लगाने का तो मन बहुत कर रहा है, बट सिचुएशन ये है कि लगाऊं किसमें। मेरे पास तो यार पॉट ही नहीं है, हर बार की तरह एक ही बात है, मेरे पास पॉट ही नहीं है। अब मैं क्या करूं। तो मुझे दिख रहा है ये हमारा चश्मे वाला पॉट। हाँ जी, मैं आप ही की बात कर रही हूँ। तो इसमें मैंने गुलाब की कली लगाई थी जिसे मैंने रिपोर्ट कर दिया है। तो अभी ये खाली नहीं है, इसमें मैंने मनी plant लगाया हुआ है, बट चलो कोई बात नहीं, मनी plant को हम शिफ्ट कर देंगे इस वाले पॉट में और इसमें हम मटर के बीजों को लगा लेंगे। तो चलो अब फटाफट से इसे यहाँ से उठाते हैं और अपने मटर लगाने के प्रोसेस को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अभी आप सबके दिमाग में ये चीज़ आ रही होगी क्या इस तेल के डिब्बे में ये matar seeds grow हो जाएंगे। तो मैं आपको बता दूं, मैंने एक नहीं ऐसे कई सारे तेल के डिब्बों का अपने Terrace Garden पर इस्तेमाल किया है और तरह-तरह के plants इनमें grow अप करके देखे हैं। और जो आप गार्डन रोज़ देखते हैं ना मेरे गार्डन में, वो भी मैंने इसी तेल के डिब्बे में लगाया हुआ है। तो इतने बेस्ट रिजल्ट होते हैं इसके। बस आपको थोड़ा सॉइल मिक्सचर का ध्यान रखना पड़ेगा और टाइम टू टाइम केयर करनी पड़ेगी plant की, फिर आपको हर एक पॉट में बेस्ट ही रिजल्ट मिलेगा। तो अभी ये देख लेते हैं कि मैं इसके लिए क्या-क्या कर रही हूँ। तो बीजों को लगाने से पहले मैं बीजों को डिप करने वाली हूँ बीज अमृत में, जिसे मैंने पानी, गोमूत्र, बिना केमिकल की मिट्टी, गोबर और साथ में चूल्हे की राख, ये पांचों चीज़ें मिक्स करके बनाया था। पूरे 24 घंटे लगते हैं इस मिश्रण को बनने में, और जब ये मिश्रण बन जाता है फिर हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं 2 मिनट तक घड़ी की सुई की दिशा में घोल के।
फिर कपड़े में बीजों को डालना है, फिर अच्छे से उनको डिप करना है इस बीज अमृत में। इससे बीजों की जर्मिनेशन पावर भी बढ़ती है और साथ में बीजों को रोगों से लड़ने की क्षमता भी मिलती है। जैसे आपके बीज अगर 10 दिन में उगते हैं तो इसका प्रयोग करने से बीज आठ या सात दिन में उगाते हैं। उसके बाद अब टर्न आती है सोइल मिक्सचर को स्ट्रॉन्ग बनाने की। तो मैं यहाँ पर प्रयोग कर रही हूँ जीवामृत का। जीवामृत का नहीं, घन जीवामृत का, जो कि बनाया जाता है गोबर से। तो उसके बाद मैंने डाला है इसमें पोटेशियम, जो कि पाया जाता है चूल्हे की राख में। ये सारी चीज़ें डालने के बाद अब मिट्टी की थोड़ी सी कमी है, इसीलिए मैंने थोड़ा सूखा घास डाल दिया। उसके ऊपर थोड़ी ये मिट्टी डालने वाली हूँ। मिट्टी नहीं, बढ़िया सा सॉइल मिक्स। इसे मैंने अच्छे से मिक्सअप कर लिया और साथ में थोड़ा सैंड भी ऐड कर लिया ताकि वेल ड्रेन मिक्सचर बने और हमारे पौधे और हमारे बीज खराब ना हो। सब कुछ अच्छे से करने के बाद मैंने इसे पलट दिया इसमें। पहले ये बिल्कुल हाफ सा था मैंने भरा हुआ, बट अभी थोड़ा सॉइल मिक्सचर था तो सोचा कि इसे ऊपर तक फिल कर देती हूँ। और फिल करने के बाद ये कुछ इस तरह से लग रहा था, बट अभी भी कमी लग रही थी मिक्सचर की। तो मैंने क्या किया, जो भी बाल्टी में मटेरियल बचा हुआ है ना, देखना ये काफ़ी सारी अभी भी सॉइल बची हुई थी, इसमें सेट हो गई थी। तो मैंने फिर इस औजार की मदद से इसे अच्छे से झाड़ा, क्योंकि यार ये छोटी छोटी जो चीज़ें होती है ना, ये बिल्कुल भी मिस नहीं करनी होती है, कुछ भी वेस्ट नहीं छोड़ना है, तभी हम you know आगे बढ़ पाएंगे। ऐसे तो फिर हम इन्हीं कामों में लगे रहेंगे कि पहले सोइल मिक्सचर लाओ, ये लाओ, वो लाओ। तो इसीलिए जो है उसी में गुजारा करना चाहिए। फिर मैंने अच्छे से इसे डाल लिया और देखो अब मैं जैसी उठी ना, सहारा लेके उठी ना, तो इस पर डेंट पड़ गया, पर सीधा भी हो गया। <laughs> फिर मैंने थोड़े सी खाद और ऐड की अपर पोर्शन पे, ताकि थोड़ी और न्यूट्रिशन मिल जाए। और अब टर्न आती है बीजों को लगाने की। तो बीज अच्छे से सूख चुके हैं, आपने इस बात का ध्यान रखना है। पहले आपने क्या करना है, बीजों को बीज अमृत में डिप कर लेना है। उसके बाद सोइल मिक्सचर बनाने की तैयारी करनी है, क्योंकि ये नहीं करना हमेशा, मतलब ये नहीं करना आपने कि जैसे बीज बीज अमृत में डिप किए वैसे उठा के मिट्टी में डाल दिए। अगर ऐसा करोगे ना तो फंगस लग जाएगी और पौधा वहीं पे मर जाएगा। पौधा नहीं, बीज, वो पौधा बनेगा ही नहीं, उससे पहले उसे फंगस जकड़ लेगी और वो वहीं पे डेड हो जाएगा। इसीलिए सबसे पहले उनको बीज अमृत में डिप करके छाया भरे स्थान में सूखने के लिए रख देना है। अब ये नहीं कि जल्दी सुखाने हैं तो धूप में रख दें, अगर धूप में रखेंगे ना तो इसकी जो भी पावर होगी है ना बीज अमृत की, वो सारी ख़त्म हो जाएगी। इसीलिए छाया भरे स्थान में रखें और इसे अपना कार्य करने दें, तब इसे पावर मिल जाए, तभी हमारे बीजों को पावर मिल पाएगी। ठीक है, ये सब करने के बाद फिर मैं बीजों को लगाने लग पड़ी। तो बीजों को देखिए मैं एक एक करके लगा रही हूँ, क्योंकि इसके काफ़ी बड़े बड़े पौधे बनते हैं। पौधे नहीं मतलब बेल वर्गी होता है ना ये। बाद में मैं इनको सेपरेट कर दूँगी, बट फ़िलहाल इन्हें उगने तो दो। तो मैंने ना इनको लाइन वाइज लगाया कुछ इस तरह से, जैसे आप देख रहे हैं। और फिर लाइन वाइज लगाने के बाद मैं सोच रही थी कि साथ में काउंट भी कर लेती हूँ, ताकि आप सबको ये रिज़ल्ट भी दिखा पाऊँ कि बीज अमृत है कितना इफ़ेक्टिव। और साथ में ना हम डे बाय डे ये भी नोटिस करेंगे कि ये उगते कितने दिनों में है। जैसे बताया जाता है ना, गूगल में सर्च करके देख लेना आप भी कि कितने दिनों में मटर के बीज जर्मिनेट हो जाते हैं। ये सारी चीज़ें। पालक का मैंने देखा था, उसे मैंने बीज अमृत में डिप नहीं किया था, बट फिर भी मैंने मेज़रमेंट करके देखी, ऐसे ना वो सात से आठ दिन में उगता है। बट मैंने जो टायर में लगाया था ना पालक, वो टोटली मेरा पाँच दिन में अच्छे से जर्मिनेट होके पौधे बन गए हैं। आप चाहो तो वीडियो भी देख सकते हो, शॉर्ट में डाला होगा मैंने, तो वो भी अच्छे से उगाया। और मूली काफ़ी जल्दी जर्मिनेट हो जाती है, बट मेरे मेरे साथ पता क्या सीन हुआ, मैंने सुबह लगाई टोकरी वाले उसमें देखा था ना आपने, और वो शाम को उगाई सारी की सारी, सारे बीज ऐसे ना स्प्राउट्स निकलना शुरू हो गई उनकी। सच में मेरे लिए बिल्कुल शॉकिंग था और मैं काफ़ी खुश भी हुई। बट फिर मैंने अपनी मम्मी को बताया तो मम्मी कहते हैं हाँ ये बहुत जल्दी जर्मिनेट हो जाते हैं। चलो ये कहानी छोड़ो, अब हमारे बीज अच्छे से लग चुके हैं। और फिर थोड़ी मिट्टी की कमी थी और एक लेयर ऊपर मिट्टी की डालनी भी थी बीजों को कवर अप करने के लिए, इसलिए मीशो से जो सीड्स मंगवाए थे जो ग्रो अप नहीं हुए थे पॉली बैग में, उसकी मिट्टी मैंने ले ली और उसे मैंने डाल दिया प्रपोर्शन में। और फिर थोड़ा बीज अमृत लिया और बीज अमृत में थोड़ा पानी ऐड किया ताकि ज़्यादा भी इफेक्टिव ना हो जाए, और फिर इसे छिड़काव कर दिया मैंने। आप सभी सोच रहे होंगे कि बीजों में तो दे दिया है, मतलब बीजों को तो इसमें डिप किया था, बार बार देने की क्या ज़रूरत है। तो इसमें पाया जाता है पोटेशियम और गोबर और साथ में गौमूत्र है, तो वो और भी ज़्यादा अच्छा होता है हमारी सोइल के लिए। तो इससे सोइल की जो अनदर रिक्वायरमेंट्स है वो भी फुलफ़िल हो जाती है और हमारी मिट्टी भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग बन जाती है। फिर बीजों को और भी अच्छे से ताकत मिलती है। और साथ में ये जो बीज अमृत है ना, ये हमारे पौधे की जड़ों को भी स्ट्रॉन्ग बनाता है। जैसे आपके पौधे की जड़ों में कभी बीमारी लगती है तो इसका इस्तेमाल ज़रूर करके देखें। सो फाइनली सब कुछ डन हो चुका है।
तो देखिए दोस्तों, मैंने मटर के बीजों को लगा दिया और जब मैं इनको लगा रही थी ना तो मैंने इनको काउंट भी किया, तो टोटली मैंने 39 सीड्स लगाए हैं। अब देखते हैं कि 39 में से कितने सीड्स ग्रो अप होते हैं और कितने मर जाते हैं। और साथ में हम ये भी नोटिस करेंगे कि बीज अमृत का प्रयोग करने से इसकी जर्मिनेशन पावर कितनी बड़ी है। मतलब जैसे मैं आप सबको कहती हूँ ना कि अगर पौधा 10 दिन में जर्मिनेट होगा तो बीज अमृत का प्रयोग करने से वो 8 दिन में ही जर्मिनेट होना शुरू हो जाएगा। तो ये सारी चीजें हम ऑब्जर्व करेंगे ताकि हमें ये भी पता चल सके ये चीजें कितनी इफेक्टिव हैं। और बीजों को लगाने के बाद मैंने उनको मिट्टी के साथ कवर अप कर दिया ताकि उनको कोई चिड़िया वगैरह या कोई अनदर इंसेक्ट उठा के ले ना जाए और फिर हम कहें कि हमारे बीज तो ग्रो अप ही नहीं हुए। तो चलो अब इसे रख देते हैं क्रेट वाले पॉट के पास, क्योंकि अभी हमारे बीज ग्रो अप होने हैं तो इनको हम ज्यादा धूप में नहीं रख सकते। तो उस वाली जगह पे ना कम ही सनलाइट होती है और फिर ये अच्छे से वहाँ पे ग्रो भी हो जाएंगे, तो वो प्लेस एकदम बेस्ट है। तो इसे उठाकर अब वहाँ रख देते हैं।
इसी के साथ हमने अपने Terrace Garden पर पूरी चार vegetables को ऐड कर लिया है, मतलब उनके सीड्स को ऐड कर लिया है। अब थोड़े ही दिनों में इनके पौधे तैयार हो जाएंगे और फिर कुछ ही महीनों हम यहाँ से फूल गोभी, मूली, पालक और साथ में मटर हार्वेस्ट करेंगे। और अगर आप भी ये सब चीज़ें लगाना चाहते हो ना तो अभी से शुरुआत कर दो, तभी आपको विंटर्स में अच्छी हार्वेस्टिंग मिल पाएगी। और डे बाय डे मैं इनकी हर एक एक्टिविटी आप सबके साथ शॉर्ट्स के थ्रू और लॉन्ग वीडियो के थ्रू शेयर करती रहूंगी, इसलिए चिंता बिल्कुल मत कीजिए। आप भी इन्हें जल्दी से ग्रो अप कर लीजिए और केमिकल फ्री सब्जियां अपने Terrace Garden पर ही उगा लीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय श्री राधे।